नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। आयुर्वेद में एसिडिटी को अम्ल पित्त के नाम से जाना जाता है। यह रोग रोगी के आहार या भोजन की अनियमितता और मानसिक तनाव के कारण होता है। अम्ल पित्त एक सामान्य रोग है। इसमें रोगी को भोजन के बाद खट्टी डकार और कभी-कभी उल्टी भी हो जाती है। एसिडिटी का प्रमुख कारण तले हुए मिर्च मसाले वाले गरिष्ठ भोजन का सेवन करना है। ऐसे भोजन की पाचन क्रिया पूर्ण होने में बहुत समय लगता है, बल्कि यह भोजन आंतों में बहुत देर तक पड़ा रहता है, जिसके कारण एसिड में परिवर्तित होकर विकार उत्पन्न करता है। भोजन के पश्चात खट्टी डकार और खट्टा पानी मुंह में आना एसिडिटी के प्रमुख लक्षण हैं। अगर इसकी तीव्रता बढ़ जाए तो कई बार उल्टी भी हो जाती है। तो आइए मैं इसके कुछ घरेलू उपचार बताता हूँ जिनका आप उपयोग करके एसिडिटी को पूरी तरह से नियंत्रित रख सकते हैं। पहला, लौंग को तवे में भूंजकर उसका चूर्ण बना लीजिए और शहद में मिलाकर एक पेस्ट बनाकर उसे रख लीजिए। और जब भी आपको एसिडिटी की समस्या हो तो उसकी छोटी सी मात्रा चाट लीजिए, तो यह एसिडिटी को तुरंत ठीक कर देता है। दूसरा, कॉफ़ी, चाय, शराब, मांस, तंबाकू, चॉकलेट, पेस्ट्री, मिठाई, मिर्च मसालेदार खाद्य पदार्थों का सेवन कुछ दिन के लिए आप बंद कर दीजिए। यदि इनके खाने से एसिडिटी की समस्या हर बार होती हो तो अच्छा यही है कि उसका सेवन ही कुछ दिन के लिए बंद कर दिया जाए। तीसरा, यदि एसिडिटी की तीव्रता अधिक है तो आप ठोस खाद्य पदार्थों का सेवन न करें और लिक्विड ही भोजन करें। भोजन के तुरंत बाद लौंग चूसने से पाचन क्रिया बहुत अच्छी रहती है, उससे पाचन क्रिया सुधरती है। हर्रा, बहेरा और आंवला का इन, इनके मिश्रण को त्रिफला कहते हैं। आप त्रिफला का सेवन जरूर करें, यह एसिडिटी के लिए अत्यंत गुणकारी होती है। छोटी काली हर्रा को भूंजकर चूर्ण बना लें और इसे गुड़ में मिलाकर रख लीजिए और भोजन करने के बाद इसका थोड़ा सा सेवन करिए तो भी यह एसिडिटी के लिए बहुत अच्छा असर दिखाता है। आप आंवले को उपयोग करिए, आंवले का मुरब्बा के रूप में उपयोग करिए तो यह एसिडिटी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। लहसुन की एक या दो कली को छीलकर उसे बीज रहित मुनक्का के साथ लपेट कर अगर आप खा जाते हैं तो एसिडिटी को यह तुरंत ठीक कर देता है। अंगूर का सेवन करिए, सौंफ का सेवन करिए, इनके सेवन करने से एसिडिटी नियंत्रित रहता है। एसिडिटी के रोगियों को पुराना चावल की खीर प्रतिदिन अगर आप खाते हैं तो एसिडिटी आपका पूरी तरह से नियंत्रित रहेगा।
एसिडिटी में अनार और मौसम, मौसम्बी का रस बहुत लाभदायक होता है। संतरे के रस में भुना हुआ जीरा और सेंधा नमक डालकर अगर पीते हैं तो एसिडिटी को यह शीघ्र ही नष्ट कर, करने की क्षमता रखता है। आप सफ़ेद जीरे में समान मात्रा में ही धनिया का पाउडर पीसकर मिश्री या चीनी के साथ मिलाकर अगर इसका सेवन करेंगे, लगातार इसका रोज़ सेवन करिए, दिन में दो बार चार बार, तो आपको एसिडिटी से यह पूरी तरह से निजात दिलाएगा। आप रात में थोड़ा सा चूना पानी में डालकर रख दीजिए और सुबह उस डूबे हुए चूने वाले पानी का ऊपर सिर्फ पानी पानी को निकाल कर उसे छान कर पी लीजिए। यह एसिडिटी का बहुत रामबाण उपाय है। यह एसिडिटी को कुछ ही दिन में पूरी तरह से नियंत्रित करके आपको स्वस्थ कर देगा। तो आप आयुर्वेद के इन चमत्कारिक नुस्खों का उपयोग करिए और स्वस्थ और सुखी रहिए। धन्यवाद।